हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां पे हम देख रहे हैं जावा इन ब्लूजे। और आज के इस क्लास में हम एक क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन लिखा हुआ है, एक बार मैं इसको पढ़ देता हूँ। Write a program to accept the numbers of four cities in a single dimensional string array and their study and search study by city name. मतलब हम लोग सिंगल डायमेंशनल एरे बनाएंगे और दो ठो सिंगल डायमेंशनल एरे बनाएंगे और एक में हम लोग क्या करेंगे, सिटी को स्टोर करवाएंगे और एक में उसका कोड को स्टोर करवाएंगे और फिर हम लोग सिटी का नाम के थ्रू स्टडी कोर्स कोड को सर्च करवाएंगे। ठीक है, जैसे बंदा जिस सिटी का नाम देगा उसका कोड भी डिस्प्ले होगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कैसे इसको करना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे ब्लूजे मैंने ओपन करके रखा है, यहाँ में मैं क्लिक करूँगा और उसके बाद यहाँ पे मैं कुछ का, नाम दे देता हूँ क्लास का। तो क्लास का नाम यहाँ पे मैं दे देता हूँ एस टी डी दे देता हूँ। चलिए हटाइए और ओके कर लेते हैं ना। देन अब इसको हम लोग यहाँ पे एडिटर में ओपन कर लेंगे। उसके बाद में फिर यहाँ पे कमेंट जो है, यहाँ से कमेंट हम लोग हटा लेते हैं और क्लास के अंदर में भी जो कोड वगैरह है इसको हम लोग यहाँ जाते हैं और हटा देते हैं। अब यहाँ पे मेन क्लास पहले मैं बनाता हूँ, जैसे कि public static void main S T R I N G string A R G S square bracket open close, फिर कर्ली ब्रैकेट ओपन क्लोज। ठीक है ना। अब हम लोग यूजर से इनपुट लेना है हम लोग को। अच्छा, वॉइड के जगह में यहाँ पे हल्का से मिस्टेक हो गया, देखिए क्या लिखना था मेरे को, V O I D. Okay, अब ठीक है। हाँ, तो मैं कह रहा था कि यूजर से हम लोगों को वैल्यू लेना है, उसके लिए स्कैनर क्लास का ज़रूरत पड़ेगा। तो स्कैनर क्लास का यूज़ करने के लिए यहाँ पे हम लोगों को इंपोर्ट करवाना होगा। तो यहाँ लिखेंगे हम लोग इंपोर्ट जावा, फिर गलती, हाँ अब ठीक है, जावा डॉट यूटिल डॉट, यहाँ पे स्कैनर लिख दीजिए या फिर आप एस्ट्रिक का साइन दे दीजिए। एस्ट्रिक का साइन मतलब ऑल होता है। ठीक है, अब यहाँ पे स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट भी यही लगे, हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट कर लेंगे। ए, तो यहाँ ऑब्जेक्ट का नाम मैं दे देता हूँ इनपुट और फिर इक्वल टू एंड देन यहाँ पे न्यू एंड देन स्कैनर और फिर ब्रैकेट, और इसके अंदर में हम लोग लिखेंगे सिस्टम डॉट इन ठीक है, स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बन के तैयार हो गया। अब हम लोगों को दो एरे यहाँ पे लेना है और एरे का डाटा टाइप कैसा होगा, स्ट्रिंग होगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ S T R I N G string. पहले यहाँ पे सिटी के लिए हम लोग लेते हैं तो यहाँ मैं लिख देता हूँ cities square bracket open close equal to new S T R I N G string और फिर ओपन क्लोज। और यहाँ पे हमको कितना एलिमेंट इसके अंदर में स्टोर करवाना है, चार, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे चार। ये हो गया साइज ऑफ the array और अभी ये खाली है, इसमें हम लोग वैल्यू पुटअप करेंगे। सिमिलरली इसी तरह से हम लोग स्टडी के लिए भी एक एरे बना लेते हैं। तो यहाँ पे इसका नाम हम लोग क्या दे देंगे, एस टी डी, और यहाँ पे साइज तो इसका फोर ही होगा। ठीक है, अब यहाँ पे एक वेरिएबल मैं और ले रहा हूँ I N T not, मतलब अगर सर्च कर रहा है कोई बंदा, कोई सिटी का नाम ऐसा दिया जो इसमें अवेलेबल नहीं इन चारों में, तो उस समय दिखाना होगा ना कि not found करके, उसके लिए मैं ये वाला वेरिएबल ले रहा हूँ। और उसके बाद अब इसको मैं लूप करूँगा। लूप करने से पहले देखिए यहाँ पे मतलब हम लोग को सिटी का नाम और स्टडी कोड यूजर से तो लेना होगा ना, तो यहाँ पे मैं यूज़र को मैसेज दिखाऊंगा। देखिए system dot out dot P R I N T print L N bracket, और यहाँ पे मैं यूज़र को बोलूँगा इंटर the, inter the लिखने दरकार नहीं, इंटर में डायरेक्ट लिख देता हूँ inter city and S T D. ठीक है, एस टी डी कोड लिखिए, जो लिखिए वो आपका इच्छा है। और उसके बाद यहाँ पे अब हम लोग क्या करेंगे, लूप के थ्रू एरे में वैल्यू को इंसर्ट करवाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले I N T I is equal to zero, उसके बाद आई जो रहेगा वो चार से कम होगा क्योंकि इसका साइज चार है, तो जाहिर सा बात है जीरो वन टू थ्री तक ही जाना चाहिए। और फिर I plus plus bracket and then open close. अगर आप लोगों को लूप के बारे में ठीक से जानकारी नहीं है तो एक बार आप प्लेलिस्ट में जाइए, पूरा लूप का मैं वीडियो बनाया हूँ, तो आप उसको एक बार देखिएगा, क्योंकि लूप सीखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लूप अगर ठीक से क्लियर नहीं है तो फिर इस प्रकार का प्रॉब्लम सब आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो उसके बाद में फिर अभी यहाँ पे हम लोग लिखते हैं सिस्टम डॉट, और एरे भी आप क्लियर करके ही ये वाला वीडियो देखिएगा। ठीक है, यहाँ पे system dot out dot print L N then bracket, और यहाँ पे हम लोग मैसेज दिखाएंगे, बोलेंगे इंटर सिटी थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं हम लोग और उसके बाद इसको हम लोग बंद कर देते हैं। और उसके बाद में यहाँ पे सिटी के लिए क्या एरे लिखे थे हम लोग, C I T E S city, square bracket के अंदर में क्या होगा, आई का वैल्यू, तो आई का वैल्यू जीरो, फिर वन, फिर टू, इस प्रकार से एक एक एलिमेंट क्या करेगा वो इस पर्टिकुलर एरे में डालेगा, इंसर्ट करेगा, ठीक है। और यहाँ पे इक्वल टू, अब हम लोग ऑब्जेक्ट बनाए थे ना ऊपर में स्कैनर का, वो लिखना होगा इनपुट डॉट नेक्स्ट और उसके बाद में यहाँ पे लाइन ब्रैकेट ओपन क्लोज। अब इसी प्रकार से हम लोगों को क्या लेना है, कोड। तो यहाँ से मैं इसको इस यहाँ तक कॉपी करता हूँ एंड then यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर दे रहा हूँ और यहाँ पे क्या लिख दूंगा मैं, enter S T D study, और यहाँ पे एरे का नाम भी बदल जाएगा, ये हो जाएगा एस टी डी, बाकी सारा चीज़ वैसे ही रहेगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे, चार स्टडी सिटी का नाम और उसका कोड हम लोग इन दोनों एरे में फीड करवा लेंगे, मतलब इंसर्ट करवा लेंगे, ठीक है। अब हम लोग क्या करने वाले कि अब हम लोग को सर्च भी करवाना है ना, तो सर्च करवाने के लिए भी हम लोग क्या करेंगे, पहले तो यूजर से वैल्यू लेना है हम लोग को, ठीक है ना। यूजर से हम लोग क्या करेंगे, वैल्यू लेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ system S Y S T M system dot out dot P R I N T print L N, फिर ब्रैकेट, और यहाँ पे मैं बोलूँगा enter the name of city, ठीक है ना, name, enter the name of the city to be S E A R C H search, ठीक है। जिस सिटी को हम लोग सर्च करवा रहे हैं उसका नाम दीजिए करके यहाँ पे हम लोगों ने यूज़र को कहा। अब यहाँ पे फिर से एक स्ट्रिंग मैं ले रहा हूँ और यहाँ पे मैं string data string variable declare कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, इसका नाम मैं सिटी रख रहा हूँ। और यहाँ पे फिर से हम लोग स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट का यूज़ करके उसके अंदर में वैल्यू को स्टोर करवा लेंगे। तो यहाँ पे लिखना होगा input dot next line bracket open close, ठीक है। तो अब जो भी बंदा लिखेगा, मतलब सर्च करने वाला जो वैल्यू होगा वो इस सिटी नाम का वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे अब हम लोग को लूप चलाना होगा। यहाँ पे हमारा लूप चालू होगा। तो ये जो लूप होगा इसके अंदर फिर से मैं क्या करता हूँ, मैं आई को ही डिक्लेयर कर रहा हूँ। यहाँ पे I N T I is equal to zero कर दे रहा हूँ एंड then I जो रहेगा वो लेस देन फोर होगा और उसके बाद आई जो रहेगा ये प्लस प्लस में जाएगा, मतलब इंक्रीमेंट होते हुए रहेगा, ठीक है। अब इसके बाद में हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, हम्म, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे इफ़ और उसके बाद ब्रैकेट।
अब यहाँ पे देखिए सिटी को हम लोग को सर्च करवाना है ना, तो मैं यहाँ पे काम करूँगा, मैं सिटी डॉट और उसके बाद मैं यहाँ पे कर रहा हूँ to L O lower L O W E R lower case, मतलब जो भी वैल्यू बंदा कुछ भी लिखे उसको मैं यहाँ पे लोअर में कन्वर्ट कर दे रहा हूँ, ठीक है। वो कैपिटल में लिखे तब भी स्मॉल लेटर में हो जाएगा, स्मॉल रहेगा तब भी वो स्मॉल लेटर में हो जाएगा। उसके बाद में स्ट्रिंग का एक फंक्शन, अच्छा ये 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 जो लोअर केस होता है ये एक मेथड है, तो ब्रैकेट ओपन क्लोज होगा। उसके बाद डॉट, फिर हम लोग एक मेथड यूज़ कर रहे हैं इक्वलिटी चेक करने के लिए, मतलब दो स्ट्रिंग आपस में सेम है कि नहीं, उसके लिए एक आता है मेथड इक्वल नाम का, उसको लिखेंगे। और फिर ब्रैकेट ओपन क्लोज में कर रहा हूँ और यहाँ पे ये इफ़ का मैं बंद कर रहा हूँ। और इसके अंदर में अब क्या होगा कि वन बाय वन ये जो सिटी में मौजूद है ना, सिटीज़ नाम का एरे में जो वैल्यूज़ मौजूद है, इसके साथ एक एक वैल्यू के साथ को कंपेयर करेगा। किसको करेगा? यूज़र जो वैल्यू सिटी में दिया रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को एरे का नाम लिखना होगा सिटीज़, फिर इस यहाँ पे square bracket open close and then I, और फिर यहाँ इसको भी हम लोग क्या करेंगे, लोअर केस में कर देंगे कि हो सकता बंदा कैपिटल में लिखा हो तो ये भी आपका लोअर केस में हो जाएगा, तो दोनों लोअर लोअर रहेगा तो खोज लेगा आराम से, ठीक है। Lower case bracket open close. चलिए, अगर ऐसा वैल्यू मिलता है, मतलब दोनों आपस में बराबर होता है, तब हम लोग क्या करेंगे कि सिटी का नाम और स्टडी कोड जो है वो प्रिंट करवा देंगे। तो भैया system dot out dot print L N लिखना पड़ेगा, तो मैं यहाँ से इसको कॉपी कर ले रहा हूँ, यहाँ पेस्ट कर दे रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पे मैं लिख देता हूँ city N A M E name, और उसके बाद यहाँ पे हम लोग प्लस साइन दे देते हैं एंड then यहाँ पे सिटीज़ स्क्वायर ब्रैकेट और यहाँ पे मैं आई लिख देता हूँ। और उसके बाद में कर्सर कहाँ है मेरा, यहाँ है, ओके। अभी मैं इसको फिर से कॉपी कर रहा हूँ एंड then मैं जा रहा हूँ और उसके बाद इसको पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे स्टडी, और यहाँ पे मैं इसको कोड लिख दूँ तो कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे हम लोग लिख देंगे एस टी डी, और उसके बाद में जैसे ही मिल गया तो फिर आगे सर्च, मतलब आगे और सर्च करवा क्या फ़ायदा, यहाँ पे हम लोग इसको ब्रेक करवा देंगे। और ब्रेक करवाने से पहले एक काम और हम लोग करना है कि यहाँ पे हम लोग क्या रखे थे, कहाँ गया भैया, हाँ नॉट इक्वल टू ज़ीरो था ना, तो अब वो मिल गया तो यहाँ पे मैं नॉट इक्वल टू वन करूँगा, मतलब भाई एक तो, तो मिल ही गया। अब इसका काम क्या नॉट का मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ जाऊँगा मैं लूप के बाहर में, और लूप के बाहर में यहाँ पे मैं लिखूँगा कि if N O T not equal to equal to zero, अगर not zero होता है तो ही, अगर मान लीजिए ऐसा चीज़ है कि जो सर्च ही नहीं हुआ, तब क्या होगा कि यहाँ पे एक मैसेज हम लोग डिस्प्ले करवा देंगे कि सिटी नॉट सर्च करके, है ना। तो यहाँ जाते हैं हम लोग और इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सिटी नॉट फाउंड लिख देता हूँ, F O U N D found, ठीक है। अब अगर सब सही रहा तो हमारा प्रोग्राम सही से काम करेगा और नहीं तो फिर हम लोगों को एरर देगा। या कंपाइल कर देते हैं, कंपाइल में कोई एरर नहीं मिला है। अब हम लोग चलते हैं यहाँ पे और इसको मैं राइट क्लिक कर रहा हूँ, then void main में क्लिक कर रहा हूँ, then okay. अब यहाँ पे जैसे क्या दिखा रहा है, ऊपर में दिख रहा है ना इंटर एंड स्टडी, तो पहले मैं स्टडी दे रहा हूँ। देखिए अभी उतना सारा मेरे को सिटी का नाम नहीं, मैं सिंपल यहाँ पे क्या करूँगा, ए ए ए, पहला सिटी का नाम मान लीजिए कि यही है, और स्टडी कोड जो है वो मान लीजिए वन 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 है और इंटर मार देता हूँ। दूसरा सिटी जो है मैं मान के चलता हूँ कि भैया बी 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 है और इसका कोड जो है वो आपका टू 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 है। उसके बाद वाला जो है उस वो मान के चलता हूँ मैं सी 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 है और इसका स्टडी कोड थ्री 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 है। उसके बाद वाला मान लीजिए डी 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 है और उसका स्टडी कोड चार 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 है, ठीक है। अब यहाँ पे बोला गया कि enter the name of the city to be search, तो मान लीजिए कि हम लोग सी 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 को सर्च कर रहे हैं, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ सी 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 और उसके बाद इंटर अगर मैं मारूँ तो देखिए यहाँ पे city name C C C और स्टडी कोड थ्री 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 हम लोगों को ये दिखा रहा है। अब चलिए वो ऐसा केस भी देख लेते कि जहाँ पे हम लोग वैल्यू नहीं दें तो ये क्या नॉट फाउंड दिखाएगा। तो राइट क्लिक करते हैं, वॉइड मेन में जाते हैं, ओके में जाते हैं और फिर यहाँ पे मैं सिमिलरली वैसे लिखने वाला हूँ ए ए ए और फिर यहाँ वन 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 और फिर यहाँ बी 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 और फिर यहाँ टू टू टू, उसके बाद सी सी सी, उसके बाद थ्री थ्री थ्री, उसके बाद डी डी डी, उसके बाद फोर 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 और मान लीजिए हम लोग सर्च कर रहे हैं ई ई ई जो कि है ही नहीं, तो ये दिखा रहा है सिटी नॉट फाउंड, मतलब जैसा चाहते थे वैसा हमारा प्रोग्राम बन चुका है। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो और ये जो प्रोग्राम आज हम लोग किए हैं ये समझ में आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा। और इससे रिलेटेड अगर आपको डाउट है कि भैया पर्टिकुलर लाइन क्यों लिखा गया है तो प्लीज़ कमेंट करिए और कमेंट के माध्यम से मैं आपको समझाऊंगा, या तो फिर से इस तरह का एक वीडियो मैं आप लोगों को अपलोड करूंगा और उस पर्टिकुलर टॉपिक को मैं उसमें कवर करने का कोशिश करूंगा।